प्रत्येक वर्ष आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी के दिन जितिया का व्रत रखा जाता है। जितिया व्रत को ही Jivitputrika एवं जिउतिया व्रत भी कहा जाता है। ये व्रत माताएं और सुहागिन महिलाएं पुत्र प्राप्ति और उनकी दीर्घायु की कामना के लिए रखती हैं। जितिया व्रत में व्रती महिलाएं पूरे दिन निर्जला व्रत रखती हैं। व्रत का पारण नवमी तिथि को भगवान सूर्य को अर्घ देकर किया जाता है। इसके बाद ही अन्न और जल ग्रहण किया जाता है। आश्विन कृष्ण अष्टमी तिथि को Jivitपुत्रिका व्रत का बड़ा महत्व है। नहाय खाय के साथ व्रत शुरू हो जाता है। गोबर मिट्टी की प्रतिमा बनाकर पूजा की जाती है। कुश के जीमूत वाहन और मिट्टी गोबर से सियारिन और चुल्होरिन की प्रतिमा बनाकर व्रती महिलाएं जिउतिया पूजा करती हैं। इस व्रत में सरपुतिया की सब्जी का विशेष महत्व है। रात को बने अच्छे पकवान में से पितरों, चील, सियार, गाय और कुत्ता का ग्रास निकाला जाता है। व्रत से एक दिन पहले आश्विन कृष्ण सप्तमी को व्रती महिलाएं भोजन में मड़ुआ की रोटी और नूनी की साग बनाकर खाती हैं। जिउतिया व्रत से एक दिन पहले सप्तमी को मिथिलांचल वासियों में भोजन में मड़ुआ रोटी के साथ मछली भी खाने की परंपरा है। मान्यता है कि इस व्रत का संबंध महाभारत से भी है। महाभारत युद्ध में अपने पिता गुरु द्रोणाचार्य की मृत्यु का बदला लेने के लिए अश्वत्थामा पांडवों के शिविर में घुस गया था। शिविर के अंदर उसने पांच लोग को सोया हुआ पाया। अश्वत्थामा ने उन्हें पांडव समझकर मार दिया, परंतु वे द्रौपदी की पांच संतानें थीं। इससे नाराज होकर अर्जुन ने अश्वत्थामा को बंदी बना लिया और उसकी दिव्य मणि को उसके माथे से निकाल लिया, लेकिन गुरु पुत्र होने के कारण उसे मारा नहीं। अश्वत्थामा ने एक बार फिर से बदला लेने के लिए अभिमन्यु की पत्नी उत्तरा के गर्भ में पल रहे बच्चे को मारने का प्रयास किया। उसने ब्रह्मास्त्र का प्रयोग कर उत्तरा के गर्भ को नष्ट कर दिया। तब भगवान श्री कृष्ण ने उत्तरा के अजन्मी संतान को फिर से जीवित कर दिया। गर्भ में मरने के बाद फिर से जीवित होने के कारण उसे परीक्षित के नाम से जाना गया। इस घटना को Jivitputrika कहा जाता है। उस दिन से ही संतान की लंबी उम्र के लिए जितिया या Jivitputrika का व्रत रखा जाता है। Newswing की ब्यूरो रिपोर्ट।
अंदर की मजबूती ही असली मजबूती होती है। जैसे 24 कैरेट गोल्ड की तरह असली स्टील से बना Saluja gold TMT bars with unique double grip जो दे आपके निर्माण को बेमिसाल मजबूती।
सलूजा गोल्ड टीएमटी सरिया गारंटी असली स्टील की।
गारंटी मजबूती की।